Hi guys, I hope you are doing great. हम लोग बात करें हमारे daily current affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 20 जून 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने आपकी जमीन आपकी निगरानी आजान पहल शुरू की है? इसका करेक्ट आंसर था जम्मू और कश्मीर। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर था 15 जून। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। किस भारतीय अमेरिकी को पेंटागन के शीर्ष पद के लिए नामांकित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर है option number C, Radha Iyengar Plumb. Details देख लो। तो अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने एक भारतीय अमेरिकी सुरक्षा विशेषज्ञ राधा अयंगर प्लम्ब को under secretary of defence for acquisition and sustainment नामित किया है। वह एक महत्वपूर्ण पद के लिए नामित होने वाली नवीनतम भारतीय अमेरिकी बन गई हैं। राधा अयंगर प्लम्ब, जो वर्तमान में उप रक्षा सचिव के चीफ ऑफ स्टाफ के रूप में कार्यरत हैं, को 15 जून 2022 को अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा शीर्ष पेंटागन पद के लिए नामित किया गया था। भारतीय अमेरिकी राजनयिक रचना सचदेवा को अप्रैल 2022 में माली में दूत के रूप में नियुक्त किया गया था। मार्च 2022 में पुनीत तलवार को मोरक्को में देश के राजदूत और राजनीतिक कार्यकर्ता शेफाली राजदान दुग्गल को नीदरलैंड में उनके दूत के रूप में नामित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वैश्विक पवन दिवस that is global wind day कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 15 जून। डिटेल्स देख लो। तो हर साल 15 जून को वैश्विक पवन दिवस या ग्लोबल विंड डे मनाया जाता है। इसका आयोजन यूरोपियन विंड एनर्जी एसोसिएशन और ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल करता है। वर्ष 2007 में पवन दिवस की शुरुआत की गई थी और वर्ष 2009 में वैश्विक स्तर पर मनाया गया। भारत में वर्तमान में 31 मार्च 2021 तक 39.25 गीगावाट की कुल स्थापित क्षमता के साथ दुनिया में चौथी सबसे अधिक पवन स्थापित क्षमता है और भारत ने 2020-21 के दौरान लगभग 60.149 बिलियन यूनिट का उत्पादन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय प्रेस परिषद that is Press Council of India की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? करेक्ट आंसर है option number C justice Ranjana Prakash Desai. Details देख लो। तो जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई को भारतीय प्रेस परिषद यानी प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया। वह पीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष होंगी। वह जस्टिस सेवानिवृत्त सी के प्रसाद का स्थान लेंगी, जिन्होंने नवंबर 2021 में पद छोड़ दिया था। पीसीआई प्रमुख का पद तब से खाली पड़ा था। जस्टिस सेवानिवृत्त देसाई ने हाल ही में जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग का नेतृत्व किया था। वह समान नागरिक संहिता का मसौदा तैयार करने के लिए गठित उत्तराखंड सरकार की पांच सदस्य समिति की भी अध्यक्षता करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। यूरोप के सबसे बड़े स्टार्टअप सम्मेलन वीवाटेक 2020 द्वारा किस देश को कंट्री ऑफ द ईयर घोषित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर है option number B Bharat. Details देख लो। तो यूरोप के सबसे बड़े स्टार्टअप सम्मेलन वीवाटेक 2020 ने भारत को कंट्री ऑफ द ईयर के रूप में मान्यता दी है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक और आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने वीवाटेक प्रौद्योगिकी प्रदर्शनी में भारत मंडप का उद्घाटन किया। भारत के लगभग 65 स्टार्टअप सरकारी समर्थन से सम्मेलन में भाग ले रहे हैं। भारत ने कुछ वर्षों में 100 यूनिकॉर्न्स बनाए हैं, जबकि यूरोप ने 26 यूनिकॉर्न्स बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। देश की पहली बालिका पंचायत किस राज्य के पांच गांव में शुरू हुई है? करेक्ट आंसर है option number D Gujarat. Details देख लो। तो गुजरात के कच्छ जिले के पांच गांव में देश की पहली बालिका पंचायत शुरू हो गई है। इस पहल का उद्देश्य लड़कियों के सामाजिक और राजनीतिक विकास को बढ़ावा देना और राजनीति में उनकी सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करना है। कच्छ जिले के कुनारिया, मस्का, मोटा गुआ और बटसर गांव में पंचायत शुरू हो गई है। यह पहल गुजरात सरकार के महिला एवं बाल विकास कल्याण विभाग द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत की गई है। बालिका पंचायत का प्रबंधन 11 से 21 आयु वर्ग की लड़कियों द्वारा किया जाता है और इसका मुख्य उद्देश्य बालिकाओं के सामाजिक और राजनीतिक विकास को बढ़ावा देना और समाज से बाल विवाह और दहेज प्रथा जैसी कुरीतियों को दूर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट में अफोर्डेबल टैलेंट में एशिया में किस राज्य को पहला स्थान दिया गया है? करेक्ट आंसर है option number D Kerala. Details देख लो। तो ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट में अफोर्डेबल टैलेंट में केरल को एशिया में पहला स्थान दिया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये। राज्य को जीएसईआर में वैश्विक रैंकिंग में चौथा स्थान दिया गया है। इस रिपोर्ट को स्टार्टअप जीनोम और ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप नेटवर्क द्वारा जारी किया गया है। केरल ने स्टार्टअप पावर हाउस बनने के लिए 2006 में केरल स्टार्टअप मिशन की स्थापना की थी।
रिपोर्ट के अनुसार केरल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एआई और डेटा एनालिटिक्स में निवेश के लिए उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 2023 में सॉलिडेरिटी नामक संयुक्त सीमा अभियान किस देश द्वारा आयोजित किया जाएगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चीन। डिटेल्स देख लो। तो शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों की सीमा सेवाओं के प्रमुखों की आठवीं बैठक हाल ही में भारत की अध्यक्षता में नई दिल्ली में हुई। इसमें भारत, कजाकिस्तान, चीन, किर्गिज गणराज्य, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान की इस बैठक में संयुक्त सीमा संचालन मैत्री सीमा 2022 की तैयारी और संचालन की योजना की समीक्षा की गई और इसे मंजूरी दी गई। अगले साल सॉलिडेरिटी 2023 नामक संयुक्त सीमा अभियान चीन में आयोजित किया जाएगा। सीमा सेवाओं के प्रतिनिधियों और शंघाई सहयोग संगठन के क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी ढांचे की कार्यकारी समिति ने भाग लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 2022 स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड्स में किस हवाई अड्डे को भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा चुना गया है? करेक्ट आंसर है option number C, Indira Gandhi अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। डिटेल्स देख लो। तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली को 2022 स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड्स में भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे के रूप में चुना गया है। हवाई अड्डे ने अपने समग्र रैंकिंग में भी सुधार किया, जो पिछले साल के 45वें स्थान से 2022 में 37वें स्थान पर आ गया है। यह दुनिया के शीर्ष 50 हवाई अड्डों की लीग में शामिल होने वाला एकमात्र भारतीय हवाई अड्डा बना हुआ है। केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बेंगलुरु ने 2022 अवार्ड्स में भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे का खिताब जीता है। पुरस्कार समारोह 16 जून को पेरिस फ्रांस में पैसेंजर टर्मिनल एक्सपो में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस वैश्विक संगठन ने 2022 ग्लोबल ट्रेंड्स रिपोर्ट जारी की है? करेक्ट आंसर है option number C, UNHCR। Details देख लो। तो संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी यूएनएचसीआर ने 2022 ग्लोबल ट्रेंड्स रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट के अनुसार विश्व स्तर पर अब 10 करोड़ लोग अपने घरों से भागने को मजबूर हो गए हैं। यूएनएचसीआर ने दुनिया भर में खाद्य असुरक्षा, जलवायु संकट, यूक्रेन में युद्ध और अफ्रीका से अफगानिस्तान तक अन्य आपात स्थितियों को प्रमुख कारणों के रूप में उजागर किया। रिपोर्ट के अनुसार 2021 के अंत तक युद्ध, हिंसा, उत्पीड़न और मानव अधिकारों के हनन से विस्थापितों की संख्या 89.3 मिलियन थी। लास्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए।
भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस ने हाल ही में non electric cooling cabinet Mitticool refrigerator के लिए एक भारतीय मानक विकसित किया है, जिसका आविष्कार डैश द्वारा किया गया है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मनसुख भाई प्रजापति। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय मानक ब्यूरो बीआईएस ने मिट्टी से बने गैर इलेक्ट्रिक शीत उपकरण यानी कूलिंग कैबिनेट के लिए एक भारतीय मानक विकसित किया है। इसका उपयोग खराब होने वाले खाद्य पदार्थों के भंडारण के लिए किया जाता है। मिट्टीकुल रेफ्रिजरेटर के नाम से नामित इस रेफ्रिजरेटर के अन्वेषक गुजरात के मनसुख भाई प्रजापति हैं। यह एक प्राकृतिक रेफ्रिजरेटर है जो मुख्य रूप से मिट्टी से सब्जियों, फलों, दूध और पानी को ठंडा करने के लिए बनाया जाता है। बीआईएस मानक IS 17693 2022 क्ले आधारित कूलिंग कैबिनेट के लिए निर्माण और प्रदर्शन आवश्यकताओं को निर्दिष्ट करता है, जो बाष्पीकरणीय शीतकलन के सिद्धांत का उपयोग करता है। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो Indian American Radha Younger Plumb को टॉप पेंटागन पोजीशन के लिए नॉमिनेट किया गया है। ग्लोबल विंड डे 15 जून को मनाया जाता है। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की पहली विमेन चेयरपर्सन बनी है जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई। यूरोप का बिगेस्ट स्टार्टअप कॉन्फ्रेंस विवाटेक 2020 में कंट्री ऑफ द ईयर बना है इंडिया। कंट्री की फर्स्ट एवर बालिका पंचायत गुजरात में शुरू की गई। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट के अनुसार अफोर्डेबल टैलेंट में एशिया में फर्स्ट रैंक हासिल किया है केरला ने। 2023 में joint border operation solidarity 2023 China organise करेगा। 2022 स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड्स में best airport in India and South Asia बन गया है Indira Gandhi international airport. 2022 global trends report UNHCR ने जारी की और मिटिकुल रेफ्रिजरेटर को इन्वेंट किया है मनसुख भाई प्रजापति ने। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव इंडेक्स 2022 में इंडिया का रैंक क्या है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक उत्सव उन्मेष का आयोजन किस राज्य में किया गया? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I will see you in my next session.